वर्मा जी का परिवार। यहाँ लोगों के दिलों में प्यार तो था, लेकिन रोज रात में खाने की टेबल पर जो तहलका मचता था उसका कोई मुकाबला नहीं था। आइए चलते हैं, आज कौन सा नया घमासान आने वाला है वर्मा जी के घर। अरे आज पर खाने में चावल नहीं बनाए बहू, मैं बिना चावल के नहीं रह सकता हूँ, ये तुम दोनों अच्छे से जानती हो।
अरे बहू ये क्या है, ये सुबह की बची हुई रोटियां क्यों हैं खाने में? मैं तो ये नहीं खा पाऊंगी। वैसे भी मुझे डॉक्टर ने बासी खाना खाने को मना किया है।
मम्मी जी, किसी ने दोपहर में खाना नहीं खाया, इसलिए ये रोटियां बच गईं।
रोशनी, जरा चार फुलके गरम ही सेक ला।
रोशनी उठकर जाने लगती है, मान्या भी पीछे चली जाती है। बहू अब जा ही रही है तो जरा चावल का कुकर चढ़ा ही देना। अरे मान्या, वो जरा थोड़ी सी मिर्ची भी तल देना, बहुत दिनों से कुछ अच्छा नहीं खाया, अब मिर्ची से ही काम चला लूं। रोशनी, जब तक रोटी और चावल बन रहे हैं तुम जरा पापड़ ही सेक लाओ।
इन लोगों का बस चले तो इस घर को बावर्ची खाना बना दें, किसी के नखरे ही खत्म नहीं होते यहाँ। ऊपर से ये सुनो कि घर में कुछ अच्छा नहीं बनता है।
रोशनी पापड़ लेकर जाती है।
लो जी पापड़ खाओ सब लोग, तब तक रोटियां और चावल बन रहे हैं।
क्या अभी तक रोटियां बनी नहीं? हम अपने जमाने में दस मिनट में पूरे घर की रोटियां बनाकर रख देते थे। अभी भी अगर हम अपनी पर आ जाएं तो?
तो क्या माँ जी, आगे तो बोलो।
तो यही कि वो तुम लोगों से जल्दी और अच्छा खाना बना सकती हैं। इनफैक्ट मैं भी तुम लोगों से अच्छा खाना बना सकता हूँ। वैसे खाना तो मैं भी बहुत अच्छा बनाता था अपने समय पर। क्यों सुशीला, क्या कहती हो?
तो एक काम क्यों नहीं करते, जब सब अच्छा बना ही लेते हैं तो आज से एक हफ्ता खाना आप लोग बनाएंगे और एक हफ्ते मैं और एक हफ्ते भाभी। थोड़ा हम भी तो आप लोगों के साथ का सो फास्ट और टेस्टी खाना खाएं।
तो तुम लोग क्या सोचती हो, मेरी माँ नहीं बना सकती? अरे अभी मेरी माँ इतनी बूढ़ी नहीं हुई है, चैलेंज मत करो, हम भी बनाकर दिखा देंगे। क्यों भैया? हाँ क्यों नहीं, कल सही लीजिए। सुबह पांच बजे अलार्म बजता है, सार्थक बंद कर देता है, फिर सीधे सात बजे आंख खुलती है। ओह शिट, आज तो खाना भी बनाना था। रूम से बाहर आकर वो देखता है दोनों बहुएं अपने जिम जाने की तैयारी कर रही हैं। तब तक रोहन भी आ जाता है। भैया आप अभी उठे, मुझे ऑफिस जाना है, मम्मी कहाँ है? तभी मम्मी जी की आवाज सुनाई देती है। अरे मम्मी, आप भी उठी नहीं क्या सोकर?
अरे बुढ़ापे का शरीर है बेटा, तुम लोगों का दिमाग ठिकाने पर नहीं है क्या?
रोशनी जल्दी चलो, नहीं तो हम दोनों जिम के लिए लेट हो जाएंगे।
अब जल्दी चलो, नहीं तो आज ऑफिस छूट ही जाना है। मम्मी हल्दी कहाँ है?
वही देख लो।
मम्मी मिर्च दे दो जरा।
अरे दुष्टो, मुझे नहीं पता, वहीं रखी होगी, देख लो।
अरे कितने सालों से किचन की शक्ल नहीं देखी है आपने।
अरे नास पीटो, चुप हो जाओ, जो बनाना है बना लो। वैसे तो एक संजीव कपूर और एक रणवीर बरार बन रहा था।
दोपहर में सास बर्तन साफ़ कर रही है।
अरे जी सुनो जरा, थोड़े बर्तन साफ़ कर दो, इन दोनों ने पूरे किचन के बर्तन सिंक में डाल दिए हैं।
दोनों लोग जैसे तैसे खाना बना के ले जाते हैं, फिर शाम को घर आते हैं।
अरे पतिदेव जी, आज खाने में क्या बनाया है? आज तो कुछ टेस्टी ही होगा। आखिर आज खाना हमारे पतियों और सासू माँ ने जो बनाया है।
किचन से आवाज़ आती है, मम्मी, आपने बर्तन साफ़ नहीं किए, अब खाना किसमें बनाए?
क्यों जी, तुमसे बर्तन साफ़ नहीं किए गए?
अरे किए तो थे यार, घिस घिस कर मेरे हाथ एकदम देखो कैसे अजीब से हो गए, थोड़े से तो छोड़े थे बस।
रोशनी, चलो आज लगता है यहाँ खाना मिलने से रहा। हम लोग अपना खाना जोमेटो से ऑर्डर कर लेते हैं।
अरे नहीं नहीं, बस रेडी है खाना, लो। फिर सार्थक कुकर लाकर रख देता है।
ये क्या है, खाने में बस पुलाव?
अरे खा ले बहू।
मम्मी, हम तो खा लेंगे, लेकिन आपके जोड़ों के दर्द का क्या होगा?
नहीं नहीं, मैं भी खा लूँगी, लेकिन वो एक बात कहनी थी।
तभी सार्थक, महेश और रोहन भी एक साथ बोलते हैं, कल से तुम दोनों जो बनाओगी खा लेंगे। कल से तुम दोनों जो बनाओगी खा लेंगे। कल से तुम दोनों जो बनाओगी खा लेंगे। फिर सुशीला, महेश,
हाँ बहू, हमें अपनी गलती का एहसास है।
हाँ बहू, हमें अपनी गलती का एहसास है।
अगले दिन से दोनों बहुएँ अपनी कमान संभाल लेती हैं।